बिग बॉस का तीसरा हफ्ता और तीसरे हफ्ते में बॉस मीटर का मुकाबला किनके बीच आया है, चलिए बात करते हैं दोस्तों। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो रेस में तो पांच कंटेस्टेंट्स भागे थे दोस्तों, लेकिन फिलहाल ये रेस जो है दो कंटेस्टेंट्स जीत कर अब आपस में भिड़ना शुरू हो गए हैं और वो कंटेस्टेंट्स है ईशा मालविया और खानजादी। इस बार बॉस मीटर का मुकाबला इन दोनों के बीच में आया है और देखा जाए तो भाई ईशा मालविया फैंस के मामले में ज्यादा जो है स्ट्रांग नजर आ रही हैं, तो हो सकता है कि इस बार की बॉस जो है घर की वो ईशा मालविया कहलाएं। और वैसे भी इस बार तो सारे मामले सारे मुद्दे ईशा के अराउंड घूमे हैं, सारी जो चीजें थी वो ईशा की ही पर्सनल लाइफ पर थी, तो भाई उनका बॉस कहलाना इस हफ्ते बनता भी है। और खानजादी ऐसा लगता है कि थोड़ा सा, क्योंकि इतना स्ट्रांग उनका फैंडम है नहीं बाहर, तो उस हिसाब से वो पीछे रह सकती है इस बॉस मीटर में। तो देखते हैं जैसे ही फैसला आएगा हम बात जरूर करेंगे। आप सभी को क्या है कहना और फिलहाल आप किसे जिताना चाहते हैं इस हफ्ते का बॉस मीटर, कमेंट सेक्शन में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।